हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Chandan Acharjee and welcome to my channel. इस वीडियो में हम बात करेंगे पैकिंग चार्ट के बारे में और देखेंगे कि पैकिंग चार्ट क्या है और इसकी आपके बिजनेस के यानी मछली के बिजनेस में पैकिंग चार्ट की यूटिलिटीज़ क्या है। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं एक बात कहना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले एंड बेल नोटिफिकेशन को भी दबा दे। तो चलिए शुरू करते हैं। अब बात करते हैं कि पैकिंग चार्ट क्या है। पैकिंग चार्ट कुछ भी नहीं है बल्कि एक डॉक्यूमेंट है जहाँ पे पार्टी जो फ़िश आपको दिया है उसकी पूरी डिटेल्स उस पैकिंग चार्ट के अंदर लिखा हुआ होता है। जैसे आप अभी स्क्रीन पे देख रहे हैं एक पैकिंग चार्ट, ये एक सैम्पल पैकिंग चार्ट है जो कि मैंने बनाया है अपने आप से। नॉर्मली पैकिंग चार्ट के अंदर 200, 250 या 300 कैरेट के डिटेल्स होते हैं मछली के, लेकिन वो डॉक्यूमेंट बहुत ज़्यादा बड़ा होगा, इसलिए मैंने एक छोटा सा सैंपल आप लोगों को समझाने के लिए मैंने इसको बनाया है। तो आप देख सकते हैं इस पैकिंग चार्ट की डिटेल्स को। नॉर्मली पैकिंग चार्ट के अंदर पार्टी ने जितना फ़िश या फिर जो भी डिटेल्स है, ट्रांजैक्शन की जो भी डिटेल्स है, वो पैकिंग चार्ट के अंदर डिटेल्स में लिख के आपको ये पैकिंग चार्ट भेजता है। अब पैकिंग चार्ट के अंदर क्या-क्या लिखा होता है आइए देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है व्हीकल नंबर, यानी कौन से ट्रांसपोर्ट या गाड़ी से ये जो मछलियाँ है वो आया है आपके पास। दूसरा जो इम्पोर्टेंट चीज़ फील्ड है वो है डेट, कौन से डेट पे ये आया है। अब ये जो व्हीकल नंबर एंड जो डेट है ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपके बिजनेस के अंदर जो भी काम होता है, पैकिंग चार्ट एंट्री होने के बाद जो भी काम होता है, जैसे कि अनलोडिंग होना, चालान एंट्री होना, जो भी होगा, जो फिश का जो कैलकुलेशन होगा, रेट जो आएगा, वो सब कुछ व्हीकल नंबर एंड डेट के हिसाब से होता है। सब कुछ इस दोनों के फील्ड के कॉम्बिनेशन से होता है। तो आपके बिजनेस में व्हीकल नंबर एंड डेट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो यहाँ पे पैकिंग चार्ट के अंदर मेंशन्ड है। नीचे आप जो टेबल देख रहे हैं, यहाँ पे मैंने दो टेबल बनाया है। नॉर्मल जो पैकिंग चार्ट होता है वहाँ पे बहुत सारी टेबल्स होता है एंड उसके अंदर मछली की पूरी डिटेल होता है। यहाँ पे मैंने आपको समझाने के लिए सिर्फ दो ही टेबल बनाया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। अब इसके अंदर क्या क्या है देखिए, पहला है सीरियल नंबर, देन है ट्रे नंबर, देन है variety, then pieces and kgs. इस तरह से पार्टी आपको इन डिटेल हर मछली की, हर कैरेट की इंफॉर्मेशन आपको पैकिंग चार्ट पे लिख के भेजता है। अगर मैं थोड़ा डिटेल में जाऊँ इस टेबल की, वो ये है कि सीरियल नंबर, एक सीरियल नंबर जो पार्टी मेंटेन करता है वही सीरियल नंबर पैकिंग चार्ट के ऊपर लिखा हुआ है 1 2 3 करके।
एंड उसके बाद जो है वो है ट्रे नंबर। ट्रे नंबर एक ऐसी नंबर है जो पार्टी जो कैरेट होता है, कैरेट या ट्रे या थर्मोकोल बॉक्स जो भी होगा, ट्रे होगा, उस ट्रे के बॉडी में एक नंबर लिखा हुआ होता है, वही है ट्रे नंबर। एंड पार्टी क्या करता है, उस ट्रे नंबर से सब कुछ ट्रैक करता है। एंड आप भी अपने बिजनेस में जो भी काम होगा इस ट्रे नंबर या फिर कैरेट नंबर से आप बाकी का जो काम है उसको आप ट्रैक कर सकते हैं कि ये जो कैरेट है ये कौन सी कस्टमर के पास गया है एटसेट्रा। देन है वैरायटी। वैरायटी क्या है? वैरायटी यानी मछली का नेम, फिश नेम। तो यहाँ पे आर लिखा है, इसका मत, इसका मतलब ये है रूही फिश है। अगर के होता तो कतला होता, ऐसे वैरायटी यहाँ पे लिखा जाता है जब कोई पैकिंग चार्ट में माल आता है उसके हिसाब से। अब है पीसेस। अब पीसेस क्या है, एक कैरेट के अंदर कितना रूही फिश फिश है तो उसकी जो क्वांटिटी है वो पीस में लिखा जाता है। देन है केजी। अब केजी क्या है, कैरेट का टोटल जो वेट होगा वो यहाँ पे लिखा होगा। तो कैरेट का यहाँ पे जो लिखा हुआ है फोर्टी, हर एक कैरेट की जो वेट है वो 40 केजी है। अब यहाँ पे एक छोटी सी बात मैं कहना चाहूँगा, वो है कि ये जो 40 केजी यहाँ पे लिखा हुआ है ये इंक्लूडिंग कैरेट वेट है, मतलब इस वेट के अंदर कैरेट की भी वेट एडेड है। जब आप कस्टमर को ये कैरेट देंगे एंड जब कस्टमर आपको चालान बना के देगा तो वो क्या करेगा, वो 40 केजी के ऊपर चालान नहीं बनाएगा, बल्कि यहाँ 5% लेस करके जो वेट होगा, यानी अगर हिसाब किया जाए तो 38 केजी होता है, तो 38 केजी के ऊपर वो चालान बनाएगा। तो पैकिंग चार्ट यही है। अब बात करते हैं पैकिंग चार्ट की यूजेस के बारे में। आपके बिजनेस में अगर पैकिंग चार्ट की यूजेस की बात करें तो नॉर्मली दो टाइप की यूजेस पैकिंग चार्ट की होता है। पहला जो यूजेस है वो है कस्टमर जब चालान बनाता है तो कस्टमर क्या करेगा, उनके चालान में carat number, total number of fish, fish का नेम, टोटल केजीज कितना होगा, इसके हिसाब से इन डिटेल इंफॉर्मेशन दे के वो चालान बना के आपको सेंड करेगा। लेकिन आप क्या करेंगे, आप पैकिंग चार्ट के अंदर उस कैरेट का क्या क्या इन्फॉर्मेशन लिखा हुआ है वो एक बार क्रॉस चेक करेंगे। कस्टमर ने जो लिखा है एंड पैकिंग चार्ट के अंदर जो है दोनों को एक बार आप क्रॉस चेक करेंगे। अगर इन्फॉर्मेशन ठीक हुआ तो ही फिर आप जो कस्टमर ने जो चालान बनाया है उसको आप एक्सेप्ट करेंगे। तो ये एक यूटिलिटीज़ है पैकिंग चार्ट की। दूसरी जो यूटिलिटीज़ है वो है जब आप पार्टी चालान बनाएंगे तो यहाँ पे जो पैकिंग चार्ट है उसके हिसाब से ही पार्टी चालान बनेगा। नॉर्मली पैकिंग चार्ट की ये दो ही यूटिलिटीज़ है या फिर दो ही यूजेस है। तो आइए देखते हैं कि इमेंस सॉफ्टवेयर के अंदर पैकिंग चार्ट को आप कैसे एंट्री करेंगे।
जैसे आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, इस विंडो से आप पैकिंग चार्ट की एंट्री करेंगे। पैकिंग चार्ट को एंट्री करने के लिए कुछ इन्फॉर्मेशन है जो आपको सिस्टम को प्रोवाइड करना होगा या फिर सॉफ्टवेयर को प्रोवाइड करना होगा। पहला जो ऑप्शन है वो है इनवॉइस नंबर। ये इनवॉइस नंबर सॉफ्टवेयर में सिस्टम के थ्रू ये ऑटोमेटिकली मेंटेन होता है। नेक्स्ट है इनवॉइस डेट। इनवॉइस डेट क्या है? चालान में जो डेट लिखा हुआ है वही डेट हम यहाँ पे डालेंगे। देन है पार्टी नेम। जो पार्टी हमें पैकिंग चार्ट दे रहा है उसके नाम यहाँ पे हमें सिलेक्ट करना होगा। देन है एंट्री डेट। एंट्री डेट कुछ भी नहीं, जिस डेट पे आप एंट्री कर रहे हैं वही डेट सिस्टम इसको ऑटोमेटिकली पिक कर लेगा। आप अगर चाहें तो इसको चेंज कर सकते हैं। देन है vehicle number. Vehicle number very very important है कि कौन सी व्हीकल नंबर, जो पैकिंग चालान में जो व्हीकल नंबर लिखा हुआ है वही यहाँ पे डालना होगा। देन है ट्रे मार्क। ट्रे मार्क भी यहाँ पे डालना होगा जो पैकिंग चार्ट में मेंशनड है। देन है व्हीकल टाइप। व्हीकल टाइप यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा, जैसे डाला व्हीकल टाइप है या फिर कुछ और है। देन है ट्रे टाइप। अब ट्रे टाइप क्या है, यहाँ पे दो ऑप्शन होता है, एक नॉर्मली कैरेट होता है एंड दूसरा होता है थर्मोकोल बॉक्स। जो भी आपके पार्टी ने आपको दिया है उसके हिसाब से आप इसको फिलअप करेंगे। देन है आइटम नेम। आइटम नेम के अंदर आपको आइटम नेम सेलेक्ट करना होगा, जैसे कि रुई फिश है। Then serial number one, then carat number, number of fish, weight in KG. ये जो इन्फॉर्मेशन आप फिलअप करेंगे नॉर्मली पैकिंग चार्ट के अंदर जो जिस तरह से इंफॉर्मेशन होगा आप उसी इंफॉर्मेशन को यहाँ पे डालेंगे। अब यहाँ पे net weight and total fish automatically system अपने हिसाब से वो कैलकुलेट कर लेगा। अब यही total fish and net weight ये फाइनल है जिसके ऊपर जो कस्टमर है वो पेमेंट करेगा। देन सेव बटन पे क्लिक करना है और इसी तरह से आपको आपके पैकिंग चार्ट के अंदर जितनी भी कैरेट है, जितनी भी फिश की इंफॉर्मेशन है, सब वन बाई वन यहाँ पे इसी तरह से एंट्री करना है। जब आप एक कंप्लीट पैकिंग चार्ट को आप एंट्री कर लेंगे तो उसके बाद अगर उसको आप देखना चाहें तो वो कुछ इस तरह से आपको दिखाई देगा, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। अगर आप इसी तरह इस सॉफ्टवेयर के अंदर पैकिंग चार्ट की जो लिस्ट है उसकी डिटेल्स एंड हिस्ट्री देखना चाहेंगे तो ये जो स्क्रीन पे आप देख रहे हैं इसी तरह से आप उसको देख सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। पैकिंग चार्ट क्या है, इसकी यूजेस क्या है एंड इमेज सॉफ्टवेयर के अंदर आप पैकिंग चार्ट को कैसे एंट्री करेंगे एंड उसकी डिटेल देखेंगे एंड उसकी लिस्ट देखेंगे, आपको समझ में आया होगा। अगर कोई क्वेरीज है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए टाटा।